Welcome to Heights, ऊंचाइयों पे आपका स्वागत है। मैं नीरज कुमार, bpro सह कार्यपालक पदाधिकारी, स्वागत करता हूं आप सबका इस नए वीडियो में। इस वीडियो में मैं ब-, आपको बताऊंगा कि आपको bpsc PRE और MAINS के लिए MOCK कहां से देना चाहिए। इस वीडियो में मैं स्ट्रिक्टली सोर्सेज पे फोकस करूंगा, MOCK देने का ध्येय, MOCK का एनालिसिस और कितना MOCK देना चाहिए, ये सभी टॉपिक्स पे मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आगे कुछ भी बताने से पहले मैं ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये मेरे पर्सनल ओपिनियन है। आप बिल्कुल स्वतंत्र हैं अपना बुद्धि और विवेक यूज़ करने के लिए। आप वही चुने जो आपके स्ट्रेंथ को कॉम्प्लीमेंट करता हो। तो Prelims में MOCK की बात करें तो मैंने जितने भी MOCKS दिए वो मुझे रिलेवेंट नहीं लगे। वो MOCKS में या तो bpsc के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन या अदर स्टेट के पीसीएस के क्वेश्चंस को क्लब करके वो एक MOCK बना देते थे, इसलिए मैंने PRE के लिए ज़्यादा MOCKS नहीं दिया। इसीलिए मैं आपको पर्सनल गारंटी के साथ सजेस्ट करूंगा कि आप bpsc के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करें ज़्यादा से ज़्यादा बार, और एक्स्ट्रा प्रैक्टिस और कॉन्फिडेंस के लिए सब्जेक्ट्स के आगे लिखे गए सोर्सेज से प्रैक्टिस करें। हिस्ट्री और ज्योग्राफी के लिए आप घटना चक्र से प्रैक्टिस कर सकते हैं। पॉलिटी के लिए आप कुछ सेलेक्टेड टॉपिक्स को घटना चक्र से प्रिपेयर करें। बिहार स्पेशल के लिए आप क्राउन चैप्टर के लास्ट में दिए हुए क्वेश्चंस को सॉल्व करें और ज़्यादा प्रैक्टिस के लिए इम्तियाज़ अहमद साहब की किताब से सिर्फ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाएं। करंट अफेयर्स के प्रैक्टिस के लिए एडुटेरिया का मैगजीन को सॉल्व करें, उसमें लास्ट में बहुत सारे एक्सरसाइजेज दिए रहते हैं। और इकोनॉमिक्स और मैथमेटिक्स के लिए आपका previous year questions plus notes काफ़ी है, मोर देन सफिशिएंट है आपको इस एग्ज़ाम में सेल थ्रू करने के लिए। bpsc MAINS एक बिल्कुल अलग गेम है। MAINS के लिए अगर आपके नोट्स रेडी हों तो आप कुछ सब्जेक्ट्स के MOCKS पहले से ही देना स्टार्ट कर दीजिए, जैसे geography, economics, science and technology, basically paper 2 के MOCKS, और स्टैट्स की प्रैक्टिस भी अब MOCK के द्वारा कीजिए पहले से ही। bpsc MAINS की तैयारी के लिए मैं सत्यमेव आईएएस से जुड़ा रहा और वहाँ के MOCKS दिए। MOCKS के क्वेश्चन और सॉल्यूशन बहुत अच्छे होते थे। हर एक MOCKS का फीडबैक और मॉडल आंसर दिया जाता था जो कि बहुत हेल्पफुल होता था। अगर आपके आसपास कोई ऐसा फ्रेंड सर्कल है या कोई ऐसे इंसान है जो आपके आंसर्स को चेक करके उस पर फीडबैक दे सके तो आप बहुत आसानी से MAINS की तैयारी खुद से कर सकते हैं। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप इंस्टीट्यूट ज्वाइन करें या ना करें, पर फिर भी bpsc के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को रियल एग्ज़ाम लाइक सिचुएशन में अटेम्प्ट कीजिए और सेल्फ एनालिसिस कीजिए। हर एक पेपर का मॉडल आंसर तैयार कीजिए ऐसा करने से आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी। कुछ यूट्यूब चैनल और coaching institute open mock organise कराते हैं, बट यूजुअली ये मॉक्स आपकी तैयारी को नीचा दिखाने के लिए ही ऑर्गेनाइज़ किया जाता है। मैं सारे यूट्यूबर्स और सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट को ब्लेम नहीं कर रहा, बट मैक्सिमम का इंटेंशन यही होता है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आप रिवीजन पे फोकस करें। जितना पढ़े, जो भी पढ़े, उसका मैक्सिमम टाइम्स रिवीजन कीजिए, क्योंकि रिवीजन करने से वो आपके ब्रेन में रिटेन रहेगा और जितना ज़्यादा और जितना ठोस तरीके से रिटेन रहेगा उतना उसे एग्ज़ाम हॉल में रिकलेक्ट करने में ईजी रहेगा। और जितना आप ईजिली रिकलेक्ट करेंगे उतना अच्छा आप आंसर को रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। इसीलिए revision is the key to success. मैंने इस वीडियो में जो भी कहा है बिल्कुल सत्य कहा है। तीस मार खान बनने के लिए या तेजा चौधरी बनने के लिए मैंने हवा में बातें बिल्कुल नहीं की। जैसा कि मैंने पचास मॉक्स दिए प्री के लिए और दो सौ मॉक्स दिए मेंस के लिए, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने जो भी अपने तरफ से मॉक्स दिए मैंने आपके साथ शेयर किया, क्योंकि मैं आज सेलेक्टेड हूँ लेकिन कल मैं भी एक bpsc का एस्पिरेंट ही था। तो चलिए अपने इसी बात से मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। मेरे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ। This is me Neeraj Kumar signing off. Thank you.